हेलो बच्चों, स्वागत है आपका एक बार फिर से अपने YouTube channel O2ndigitaleducation पर। मैं संदीप नागर और आज मैं लेकर के आया हूं आपके लिए class 12th physics में चैप्टर नंबर आपका 3 है विद्युत धारा। उसका टॉपिक है हमारा एक ओम के नियम की व्युत्पत्ति। तो हमको ओम के नियम की व्युत्पत्ति के बारे में आज हम यहाँ पे सीखेंगे। बोर्ड एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बच्चों ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है हमारा। तो इस टॉपिक को क्लियर करने से पहले हम यहाँ पे दो छोटे-छोटे टॉपिक हैं उनकी भी बात हम पहले यहाँ करेंगे, ठीक है। जिनमें सबसे पहले आता है हमारा अनुगमन वेग। कि अनुगमन वेग क्या होता है, तो आइए बच्चे देखते हैं पहले कि अनुगमन वेग है क्या। अनुगमन वेग, इस अनुगमन वेग को प्यारे बच्चों इंग्लिश में हम ये बोलते हैं ड्रिफ्ट वेलोसिटी। ड्रिफ्ट वेलोसिटी ये है क्या? अगर जनरली देखा जाए कि भैया अनुगमन वेग क्या है, क्योंकि हमको मालूम है कि कोई भी चालक तार है, ठीक है, हमारा कोई चालक तार है तो उसमें क्या होता है, आपके फ्री इलेक्ट्रॉन क्या करते हैं, मूव करते हैं, ठीक है। तो ये फ्री इलेक्ट्रॉन हमारे किसी चालक तार में जिस न्यूनतम वेग से उच्च विभव की ओर गति करते हैं, उस न्यूनतम वेग को हम कहते हैं अनुगमन वेग। तो हम इसे डिफाइन कर सकते हैं कि अनुगमन वेग वह न्यूनतम वेग है जिससे मुक्त इलेक्ट्रॉन किसी चालक तार में उच्च विभव की ओर गति करते हैं। या फिर हम ये कह सकते हैं कि किसी चालक में आपके असंख्य मुक्त इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो इन असंख्य मुक्त इलेक्ट्रॉनों का जो एक औसत वेग निकल करके आता है, क्योंकि मुक्त इलेक्ट्रॉन आपका उच्च विभव वाले सिरे की ओर गति करते हैं, त्वरित होते हैं निम्न विभव से उच्च विभव की ओर, या फिर आप ये कहें कि वैद्युत क्षेत्र की विपरीत दिशा में गति करते हैं। तो ये जिस न्यूनतम वेग से गति करते हैं या फिर इनकी, अ, सभी मुक्त इलेक्ट्रॉनों का जो एक औसत वेग होता है उसको हम कहते हैं अनुगमन वेग। और इस अनुगमन वेग को प्रदर्शित किया जाता है वीडी से। किससे प्रदर्शित किया जाता है? वीडी से। ये वी और सफिक्स में आपका डी। अब अगर इसका डेरिवेशन हमको थोड़ा निकालना हो तो भाई कैसे निकालेंगे? अब हम यहां पर ये लेकर के चलेंगे कि हमारे पास जो एक चालक तार है उस चालक तार में आपके असंख्य मुक्त इलेक्ट्रॉन होंगे। तो हमने ये माना कि उन चालक तार में जो असंख्य मुक्त इलेक्ट्रॉन है उनका प्रारंभिक वेग तो हम यू लेकर के चलेंगे और एक पर्टिकुलर टाइम के बाद, यानी एक निश्चित समयांतराल कह लीजिए या फिर आप एक श्रांति काल कह लीजिए, उसके बाद उनका जो वेग है वो v हो जाता है। तो इसको जनरली हम थोड़ा सा ऐसे समझ के चल सकते हैं कि अगर हम देखें कि हमारे जो मुक्त इलेक्ट्रॉन है, मान के चलो क्योंकि n अगर हम मुक्त इलेक्ट्रॉन लेकर के चल रहे हैं कि किसी चालक तार में n मुक्त इलेक्ट्रॉन है तो उनकी जो प्रारंभिक वेग है u1, u2, u3, h so on un हम मान सकते हैं। ठीक है, अब एक पर्टिकुलर श्रांति काल के मतलब एक, एक टाइम पीरियड के बाद अगर हम ये माने कि टाउ वन टाइम के बाद इसको टीना मान करके टाउ लेते हैं हम श्रांति काल के परिप्रेक्ष्य में, टाउ थ्री, तो टाउ एन टाइम पे इसकी जो वेलोसिटी है वो हो जाती है v one, v two, v three, H so on V N. तो अगर हम गति का प्रथम समीकरण से देखते हैं, किससे जी, गति के प्रथम समीकरण से, भाई गति के प्रथम समीकरण से आप देखो तो गति के प्रथम समीकरण से अगर हम देखते हैं v बराबर क्या होता है, u प्लस ए टी होता है। तो अब अगर यहाँ पे आपके n मुक्त इलेक्ट्रॉन हैं तो उन सभी मुक्त इलेक्ट्रॉनों के लिए अगर अलग-अलग हम ये फॉर्मूला अप्लाई करते हैं तो फर्स्ट के लिए v1 is equal to u one plus K A tau one, second particle के लिए u2 प्लस के ए टाउ टू, ऐसी आपका जो तीसरा मुक्त इलेक्ट्रॉन है u3 A tau three H so on. अगर n पार्टिकल की बात करें तो v n is equal to क्या होगा, u n plus A tau n. ठीक है, अब अगर हम, हमें क्या करना है, हमें तो यहाँ पे अनुगमन वेग निकालना है, और अनुगमन वेग क्या है, इसका औसत वेग। तो अगर हम ये औसत वेग निकालें, औसत वेग या अनुगमन वेग, तो V D is equal to V one plus V two plus V three dot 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 V N upon N. औसत निकालने का फॉर्मूला कि भाई सारी वेलोसिटीज को ऐड कर दीजिए और नंबर ऑफ मुक्त इलेक्ट्रॉन से आप इनका क्या कर दीजिए, इनमें डिवाइड कर दीजिए। तो v1, v2, v3 इन सब की वैल्यू पुट कर लीजिए। तो भैया v1 की वैल्यू पुट करोगे जब u1 plus a tau one plus फिर u2 plus a tau two, ऐसे ही आपका u3 आएगा u3 plus a tau three plus n के लिए un plus a tau n और अपॉन एन। ठीक है, तो V D is equal to, आप क्या काम करें, हम अगर इनके प्रारंभिक जो वेग है उनको एक तरफ ले लें और साथ साथ टर्म भी अलग कर लें, तो u1 plus u2 plus u3 plus dot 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 U N, ये तो एक तरफ कर लिया। ए यहाँ पे आप कॉमन ले लें तो आपका टाउ वन प्लस के टाउ टू प्लस के tau three plus tau N और अपॉन सबके एन। अब आप ये एन क्या करोगे, इसके टर्म अलग अलग कर दीजिए। तो जब आप टर्म अलग अलग करेंगे तो आपका V D is equal to U one plus U two U three और U N upon N plus के ए ब्रैकेट में tau one plus tau two plus tau three tau N upon N. Clear? तो अब क्या करना है भाई, किसी चालक तार के, जब तक आप किसी चालक तार को किसी, अ, बैटरी या किसी सेल के साथ कनेक्ट नहीं करते हैं तो उसके अंदर जो उपस्थित मुक्त इलेक्ट्रॉन होते हैं वो अनियमित गति में होते हैं, और अनियमित गति में होने के कारण उनका जो नेट जो, अ, वेग होता है, अगर मैं बात करूं तो वो क्या होता है, जीरो होता है। तो ये तो आपका जीरो हो गया प्लस ए और टाउ वन इसका टोटल, अ, अ, जो हम अगर हम श्रांति काल देखते हैं वो अगर हम टाउ ले लें तो अपॉन एन, ठीक है। तो ये आ गया V D is equal to A tau upon N. ये आ गया जी आपका ड्रिफ्ट वेलोसिटी का क्या जी फॉर्मूला निकल करके, यानी कि आपके अनुगमन वेग का ये व्यंजक आपका निकल करके आ जाएगा, ठीक है। यही क्या है हमारा अनुगमन वेग है। अच्छा, अब इसमें एक वर्ड आया है बच्चों, श्रांतिकाल। श्रांतिकाल एक वर्ड इसमें आया है। अच्छा, उससे पहले अगर हम ये देखें कि भाई यहाँ पे अगर आप क्या करेंगे कि भाई इसका ही जो टोटल है, सॉरी इसमें हम क्या काम करते हैं, इसमें एन नहीं आएगा क्योंकि इसको हम क्या मान लेते हैं, बेसिकली इसको हम पूरा टाउ मान लेते हैं, ये औसत टाइम पीरियड आपका ये, तो ये सारा जो इसको औसत अगर हम ये माने तो इसकी जगह हम पुट कर लेते हैं सिंपल टाउ, तो ये आपका क्या आ जाता है, V D equal to zero plus A tau, तो एन नहीं आएगा, ठीक है। तो V D equal to A tau, यहाँ पे आप इसे ऐसे भी कर सकते हैं, या तो यहाँ पे छोड़ लीजिए, या फिर हमें पता है कि भाई एफ इक्वल टू क्या होता है, एम ए, ठीक है, और अगर यहाँ से ए निकालें एफ अपॉन एम, ठीक है, तो V D is equal to, ठीक है, V D इक्वल टू क्या हो गया, एफ टाउ अपॉन एम। अब एफ की जगह आप चाहें तो ई क्यू भी रख सकते हैं, क्योंकि फोर्स की वैल्यू क्या होती है, ई क्यू होती है, ठीक है। अब यहाँ पे आप अगर एफ की जगह फॉर्मूला होता है ई क्यू, अब इलेक्ट्रॉन के लिए तो बेसिकली आप क्यू की जगह क्या रखोगे, स्मॉल ही रखोगे, ठीक है। तो ये आपका वी डी क्या हो जाएगा, ई ई टाउ अपॉन एम, ठीक है, ये आ गया जी। तो ये क्या है आपका अनुगमन वेग, तो ये आपके अनुगमन वेग का व्यंजक आ गया निकल करके। अब यहाँ पे जो एक वर्ड आया है श्रांति काल, ये श्रांति काल क्या है, अगर हम श्रांति काल की बात करें, क्योंकि यहाँ ये यूज हुआ है श्रांति काल, श्रांति काल यानी कि टाइम ऑफ रिलैक्सेशन।
क्या होता है? जो मुक्त इलेक्ट्रॉन है किसी चालक के अंदर, वो लगातार अनियमित गति में होते हैं, तो आपस में क्या रहते हैं, वो टकराते रहते हैं। तो क्रमागत दो टक्करों के बीच में लगने वाला जो समय अंतराल है, क्रमागत दो टक्करों के बीच में लगने वाले इस समय अंतराल को नाम दिया गया है श्रांतिकाल का। किसका नाम दिया गया है जी? श्रांतिकाल का। और ये होता है आपका टाउ, इसे टाउ से रिप्रेजेंट करते हैं। बेसिकली हमारा जो चालक तार है, उस चालक तार के अंदर जो असंख्य इलेक्ट्रॉन है जो अनियमित गति में हमेशा क्या होते हैं, मोशन में रहते हैं, यानी कि गति में रहते हैं अनियमित रूप से, तो उनकी किन्हीं भी क्रमागत टक्करों के बीच में जो टाइम लगता है उस टाइम को हम कहते हैं श्रांति काल। क्या कहते हैं जी? श्रांति काल। अब इस श्रांति काल से अगर आप आगे देखें, क्योंकि आज का ये श्रांति काल और ये अनुगमन वेग पढ़ाने का मतलब क्या था, क्योंकि आगे हम जो करेंगे ओम के नियम की जो व्युत्पत्ति हमको करनी है वो कहीं ना कहीं उसमें ये चीजें आपकी यूज होंगी। साथ ही साथ अगर हम, अगर हम इसमें एक संबंध निकालें कि विद्युत धारा और अनुगमन वेग में क्या संबंध है, तो उसको भी साथ साथ देख लीजिए। विद्युत धारा तथा अनुगमन वेग में संबंध। विद्युत धारा तथा अनुगमन वेग में संबंध। हम यहाँ पे लेकर के चलते हैं कि कोई चालक तार है, उस चालक तार की जो लंबाई अगर हम लेकर के चले कि चालक तार की लंबाई है L, उस चालक तार के अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल है A। क्या है कि हमारे पास कोई चालक तार है, उसका जो अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल है अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल हमने माना A, कि एक चालक तार है उसके अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल क्या है A, और एकांक आयतन में, एकांक आयतन में इलेक्ट्रॉनों की जो संख्या है एन। एकांक आयतन में इलेक्ट्रॉनों की संख्या क्या है? एन है। ठीक है, हम ये मान करके चल रहे हैं कि जो चालक तार है हमारे पास उसमें एकांक आयतन में इलेक्ट्रॉनों की संख्या क्या है? स्मॉल एन है। अब अगर यहाँ पे हम क्या लेकर के चलते हैं कि अगर हम इलेक्ट्रॉनों की संख्या निकालते हैं कि जो चालक तार हमारे पास है उसमें एक सेकंड में होकर जाने वाले या गुजरने वाले इलेक्ट्रॉनों की संख्या क्या होगी, ठीक है, चालक तार से गुजरने वाले एक सेकंड में, एक सेकंड में चालक तार से गुजरने वाले इलेक्ट्रॉनों की संख्या क्या होगी? N A V D. अब यहाँ पे क्वेश्चन आता है कि एन ए वी डी कहाँ से आ गया भाई? एक सेकंड में तार से गुजरने वाले इलेक्ट्रॉनों की संख्या एन ए वी डी कैसे आ गया? तो ये ऐसे आया है कि हम यहाँ पर एकांक आयतन में इलेक्ट्रॉनों की संख्या लेकर के चले हैं एन। तो अगर हम जब पूरे वायर की या पूरे तार की हम बात करेंगे, चालक तार तो पूरा है जहाँ से इलेक्ट्रॉन निकल करके जाएँगे, ठीक है, तो उस चालक तार का अगर हम ये माने कि आयतन वी है तो उस आयतन वी में से ही निकल करके जाएँगे इलेक्ट्रॉन, ठीक है। तो जब एकांक आयतन में इलेक्ट्रॉन एन है तो अगर पर्टिकुलर आयतन हुआ तो उसमें इलेक्ट्रॉन क्या होंगे? एन वी होंगे। और हमें पता है कि आयतन जो इक्वल होता है, अगर आप चालक तार के क्षेत्रफल में उसकी लंबाई से मल्टीप्लाई कर देंगे तो वो किसके आयतन के इक्वल हो जाएगा, यानी ए डॉट एल। अगर हम ये माने कि चालक तार की लंबाई क्या है, एल है, ठीक है। अब ये चालक तार आप इस, मतलब इस तरीका से आप ये समझ सकते हैं कि अगर ये चालक तार है ये, जिसका अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल क्या है, ए, अब इसकी लेंथ है एल, तो अगर आप यहाँ से देखते हैं कि भाई मुझे ये लेंथ निकालनी है तो अनुगमन वेग या मैं सिंपल अगर उसकी स्पीड की बात करें तो क्या होती है, डिस्टेंस अपॉन टाइम, तो डिस्टेंस क्या होगा, एल, और टाइम क्या है आपका, टी। तो अगर आप बेसिकली लेकर के चलें तो आपका वीडी आएगा एल अपॉन टी। लेकिन जब आप एक सेकंड की बात कर रहे हो तो वीडी किसके इक्वल हो गया, एल के, क्योंकि आप टी की वैल्यू क्या लेके चल रहे हो, वन। तो बेसिकली हम इस एल की जगह क्या लिख सकते हैं, वीडी लिख सकते हैं, ये वीडी। तो इस तरीका से ये आपका जो इलेक्ट्रॉन है अगर ये पॉजिटिव, ये नेगेटिव टर्मिनल से जुड़ रहा है तो इलेक्ट्रॉन ऐसे मूव करेंगे, है ना, चालक तार में, ठीक है। तो अब बेसिकली क्या करना है, अब ये एक सेकंड का है, अब इससे एक सेकंड के बाद अब अगर देखें टी सेकंड के लिए, ठीक है, इसी प्रकार टी सेकंड में चालक तार से गुजरने वाले मुक्त इलेक्ट्रॉनों की, मुक्त इलेक्ट्रॉनों की संख्या क्या होगी भाई, मुक्त इलेक्ट्रॉनों की संख्या क्या होगी, एन ए वी डी टी आ जाएगा, टी की मल्टीप्लाई हो जाएगी जी बस, ठीक है। तो क्या आ गया, एन ए वी डी टी। तो अब चालक तार में प्रवाहित धारा अगर निकालें, अतः चालक तार में प्रवाहित धारा, प्रवाहित धारा अगर हम निकालें तो I इक्वल टू क्या होता है, क्यू अपॉन टी होता है, क्यू अपॉन टी। और क्यू इक्वल टू क्या होता है, एन ई, यानी नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन। अब नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन है हमारे N A V D T, N A V D T और ई, ई आ गया आपका वो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन, क्योंकि क्यू इक्वल टू क्या होता है भाई, आपने क्या पढ़ा है, Q equal to N E पढ़ा है ना, फॉर्मूला क्या होता है, Q equal to N E होता है, जहां पे एन क्या है, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है, तो यहाँ पे नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने हैं, एन ए वी डी टी, तो यहाँ पे क्या आ गया, N A V D T into E और अपॉन आपका टी, तो टी से टी आपका कैंसिल आउट, तो आई इक्वल टू क्या बचा, एन, इस ई को अगर हम एन के साथ रख लें वी डी, ये आ गई जी आपकी वैद्युत धारा और अनुगमन वेग में संबंध। क्या आ गया जी ये, विद्युत धारा और अनुगमन वेग में संबंध। अब इसमें क्या है कि अगर यहाँ पे अगर आपको धारा घनत्व निकालना है, क्या निकालना है जी, धारा घनत्व। तो धारा घनत्व क्या होता है, अगर साथ ही साथ देखें भाई, धारा घनत्व जे इज इक्वल टू होता है आई अपॉन ए। क्या होता है, आई अपॉन ए। तो आई की वैल्यू आप यहां से पुट कर सकते हैं, तो J is equal to N E A V D upon A, तो ए से ए आपका कैंसिल आउट और J is equal to N E V D, ये आ गया जी। तो अगर आपसे सिर्फ और सिर्फ संबंध पूछता है विद्युत धारा और अनुगमन वेग में तो आप यहाँ तक छोड़ सकते हैं, लेकिन आपसे अगर संबंध पूछता है कि धारा घनत्व और अनुगमन वेग में संबंध बताइए तो आप ये, अ, दो स्टेप और यहाँ आगे नीचे बढ़ा देंगे इसमें, क्योंकि ये दोनों ही चीजें अभी हमें ओम के नियम की जब हम व्युत्पत्ति करेंगे तो वहाँ हमें यूज है होंगी, इनका वहाँ पे थोड़ा यूज है, तो इसलिए मैंने आपको समझा दिया था कि अनुगमन वेग क्या है, क्योंकि वहाँ पे अब हम अनुगमन वेग का डेरिवेशन बीच में ना ला करके उसे डायरेक्टली सॉल्व कर लेंगे। और आपका श्रांतिकाल भी मैंने बताया था, अभी रिलेशन भी मैंने आपको इसीलिए यहाँ पे बता दिया है, ठीक है। तो अब यहाँ पे अगर हम देखें, अब हम बात करेंगे ओम के नियम की व्युत्पत्ति। क्या जी? ओम के नियम की व्युत्पत्ति, ओम के नियम की व्युत्पत्ति, डेरिवेशन ऑफ ओम्स लॉ। ओम के नियम की व्युत्पत्ति यानी कि डेरिवेशन ऑफ ओम्स लॉ। तो अगर हम डेरिवेशन ऑफ ओम्स लॉ की बात करते हैं तो इसके लिए हम ये लेकर के चलते हैं कि माना कोई चालक तार है, हमारे पास एक चालक है, कंडक्टर है ये जी, ठीक है, और इस चालक तार का जो अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल है वो क्या है, ए। अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल क्या मान लिया, ए। अब इस वायर में क्या है, आपके मुक्त इलेक्ट्रॉन है। इस चालक तार की लंबाई हमने ली है एल, क्या लिया है जी, एल। और इसमें जो अंदर जो मुक्त इलेक्ट्रॉन आपका मूव कर रहे हैं हायर पोटेंशियल की तरफ मूव करेंगे, क्योंकि अगर आप इसको किसी सेल के साथ जब कनेक्ट करते हैं कंडक्टर को, इस चालक तार को, तो क्या होगा, एक सेल के साथ कनेक्ट करने पे अब इसके जो मुक्त इलेक्ट्रॉन होंगे वो इस लोअर पोटेंशियल से यानी कि निम्न विभव से इस उच्च विभव की ओर गति करेंगे, या फिर हम ये कहें कि इसका जो वैद्युत क्षेत्र होगा, वैद्युत क्षेत्र की दिशा क्या होगी, प्लस से माइनस की ओर, यह है विद्युत क्षेत्र की दिशा। तो मुक्त इलेक्ट्रॉन जो गति करेंगे विद्युत क्षेत्र की विपरीत दिशा में, यानी इधर की तरफ, ऐसे ऐसे, ये है मुक्त इलेक्ट्रॉन जो इसमें उच्च विभव की ओर क्या कर रहे हैं, मूव कर रहे हैं इस टाइप से, ठीक है, मूव कर रहे हैं ये उच्च विभव की ओर, निम्न से उच्च की तरफ, ठीक है। अब लेंथ हमने इसकी एल ले लीजिए। अब आप यहाँ पे मुझे एक चीज बताएँ कि भाई जब आप एक सेल के साथ इसे कनेक्ट करेंगे, ये आपका प्लग की है, तो यहाँ पर एक विद्युत क्षेत्र उत्पन्न होगा। क्या उत्पन्न होगा जी, एक विद्युत क्षेत्र उत्पन्न होगा। आप यहाँ पे सेल लें या फिर आप ये अगर, अ, एक से ज्यादा सेल लेते हैं तो आप इसको क्या कह सकते हैं, बैटरी बोल सकते हैं, ठीक है। अगर एक से ज्यादा आप सेल ले रहे हैं ऐसे, ये प्लग की है आपका, ठीक है। तो अब यहाँ पे क्या होगा कि इस चालक तार के अंदर जो एक वैद्युत क्षेत्र उत्पन्न होगा, उस वैद्युत क्षेत्र की अगर हम बात करें तो वैद्युत क्षेत्र क्या होगा, वैद्युत क्षेत्र ई बराबर क्या होता है भाई, फॉर्मूला होता है V अपॉन डी। यहाँ पे डी क्या होता है, वो चालक तार के दोनों सिरों के बीच की दूरी होती है। तो यहाँ पे इसके जो दोनों सिरे हैं उनके बीच की दूरी क्या है, एल है। तो V इक्वल टू क्या हो गया, E इक्वल टू हो गया V अपॉन एल। क्या हो गया जी, E equal to V upon L रख सकते हो भाई, E equal to V upon D यानी कि V अपॉन एल हो गया आपका इलेक्ट्रिक फील्ड निकल करके। अब यहाँ अगर हम ये देखें कि जब ये इलेक्ट्रॉन मूव करेगा और अगर हम यहाँ पे इसका वैद्युत बल अगर हम निकालना चाहते हैं, ठीक है, इस वैद्युत क्षेत्र की वजह से, इस वैद्युत क्षेत्र द्वारा इन मुक्त इलेक्ट्रॉनों पे, जो मुक्त इलेक्ट्रॉन है इन पे लगने वाला क्या वैद्युत बल क्या होगा, तो मुक्त इलेक्ट्रॉनों पर मुक्त इलेक्ट्रॉनों पर लगने वाला वैद्युत बल क्या होगा भाई? F is equal to होगा ई क्यू। अब क्योंकि इलेक्ट्रॉन है तो इलेक्ट्रॉन के लिए चार्ज क्या होता है, स्मॉल ई, है ना। और अगर हम इस ई की वैल्यू यहाँ पे पुट करें तो V E upon L, तो इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो F is equal to E V upon L, ठीक है। जबकि अगर हम न्यूटन के गति के नियम से देखें तो न्यूटन की गति के द्वितीय नियम की अगर हम बात करें तो न्यूटन की गति के द्वितीय नियम से अगर हम देखें तो भाई, अ, एफ की वैल्यू क्या होती है, एम में क्या होती है, F is equal to M A होती है। अब यहां से अगर हम क्या काम करें, इस एफ की वैल्यू यहां पुट कर लें, क्या कर लें जी, एफ की वैल्यू पुट कर लें तो एफ इज इक्वल टू क्या है, ई वी अपॉन एल। तो यहां से अगर हम ए निकालें E V upon M L, ये आ गया जी। तो आपका यहाँ पे स्मॉल ए इक्वल टू क्या हो गया, E V upon M L. अब ये जो एक्सेलरेशन है, अब हमें एक चीज पता है कि भाई ये जब मुक्त इलेक्ट्रॉन आपके उच्च विभव की तरफ त्वरित होते हैं तो उनका जो त्वरण है वो ए से अगर त्वरित होते हैं। अब अगर हम इनके अनुगमन वेग की बात करें तो इससे पहले जो हमने डेरिवेशन निकाला था अनुगमन वेग का, वो मैं यहाँ फिर से ना करके मैं डायरेक्ट वही वहां पे लेना चाहूंगा। इसे अगर मैं एक इक्वेशन मान लूं कि इक्वेशन नंबर फर्स्ट है और वो डेरिवेशन जो हमने अनुगमन वेग का पीछे व्यंजक निकाला है, तो अगर मैं ये मान करके चलूं कि इन सभी इलेक्ट्रॉनों का जो औसत अनुगमन वेग है, ठीक है, मुक्त इलेक्ट्रॉनों का अनुगमन वेग, मुक्त इलेक्ट्रॉनों का अनुगमन वेग, तो मुक्त इलेक्ट्रॉनों का अनुगमन वेग क्या होगा भैया, V D is equal to, भाई अ-, अगर हम एक्सेलरेशन के टर्म में निकालना चाहें तो A is equal to क्या होगा, V D upon tau होगा। क्या होगा, V D upon tau. और बेसिकली फिर V D is equal to क्या होगा, ए टाउ। क्या होगा जी, ए टाउ। अब ए की वैल्यू क्या है, E V upon M L dot tau. अगर इक्वेशन फर्स्ट से आप देखें, ए की वैल्यू यहाँ पुट करें तो अब हम जानते हैं कि वैद्युत धारा क्या होती है। अब अगर हम देखें I इक्वल टू क्या होता है, N E A V D होता है। तो अगर वी डी की वैल्यू यहाँ से पुट करें तो एन ई ए और वी डी की जगह E V tau upon M L. तो यहाँ पे आप इसे लिख सकते हो N E square A tau upon M L dot V. तो अगर ये सारा टर्म उठा के मैं इधर ले आऊं और इस आई को वी के अपॉन में ले जाएं, आई को तो ले जाएं वी के अपॉन में, और ये सारा टर्म उठा के इधर ले आए, ठीक है, क्योंकि बेसिकली I इक्वल टू क्या है, N E square A tau A tau upon M L dot V है। तो हम क्या करेंगे, आई को इधर लेके आएंगे, बाकी सबको इधर, तो M L upon N E square A tau is equal to V upon I, ठीक है, ये है आपका। पर अगर आप यहाँ पे देखते हैं तो नियत ताप पर, नियत ताप पर, नियत ताप पर आपका इस सब की वैल्यू क्या होगी, एक नियतांक होगा, यानी M L upon N E square A tau, इस सब की वैल्यू क्या होगी, आर, एक नियतांक। तो अतः R equal to V upon I. यही क्या है प्यारे बच्चों, ओम का नियम है। यही तो है हमारा ओम का नियम। हो गया जी ओम के नियम की व्युत्पत्ति, यही हमें करनी थी, ठीक है। तो इसमें अब क्या हुआ, हमें क्या फायदा हुआ अनुगमन वेग का व्यंजक पहले कराने से, कि अब हमें यहाँ पे उसको ड्राइव करने की जरूरत नहीं पड़ी, हमने यहाँ डायरेक्ट इसको लिख लिया अनुगमन वेग के व्यंजक को, ठीक है, क्योंकि हमने पहले वो ड्राइव किया था। बेसिकली अगर बोर्ड एग्जाम में आता है तो आप डायरेक्ट भी पुट कर सकते हैं या फिर आप उस डेरिवेशन को यहाँ पर भी इंक्लूड कर सकते हैं, क्योंकि जैसे आपकी बुक वगैरह में क्या है बच्चों कि यहाँ पे मुक्त इलेक्ट्रॉन का जो वीडी की वैल्यू लेकर के आई है उस पूरे डेरिवेशन को उन्होंने फिर से यहाँ पे शो किया हुआ है, ठीक है, दिखाया गया है। तो ये है आपका ओम का नियम की व्युत्पत्ति। हमने ओम के नियम की क्या की है, व्युत्पत्ति की है। इसमें अब अगर हम देखें जो नेक्स्ट टॉपिक है आपका प्रतिरोधों से रिलेटेड, प्रतिरोधों का संयोजन वगैरह है, ठीक है, तो वो हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करते हैं।
आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। तो आज हमने क्या सीखा, एक बार अगर हम रिकॉल करें बच्चों, तो हमने आज एक तो अनुगमन वेग के बारे में यहाँ सीखा है, श्रांति काल हमने देखा है, विद्युत धारा और अनुगमन वेग में संबंध हमने निकाला है, साथ ही साथ अनुगमन वेग और धारा घनत्व में, ठीक है, जो हमारी करंट डेंसिटी थी। और आगे हमने ये जो टॉपिक था ओम के नियम की व्युत्पत्ति, ये ओम के नियम की व्युत्पत्ति आपका बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है बोर्ड परीक्षाओं के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो मिलते हैं बच्चों अपनी नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।